यह कहानी है दो बच्चों की जो एक गाउं में रहते थे उन में से एक छे साल का था और एक दस साल का दोनों बहुत अच्छे दोस्ते बिल्कुल छोले के जय और वीरू जैसे दोनों हमेशा साथ-साथ रहते साथ-साथ खेलते साथ-साथ खाते-पीते साथ-साथ नाते दोते नहीं दोते नहीं, ये थोड़ा जादा हो गया तो एक दिन वो दोनों गाउं से थोड़ा दूर निकल गए और खेलते खेलते उन में से जो बड़ा बच्चा था दस साल वाला, वो एक मुए में गिर गया गिर गया और जोर जो उसे खेल्प के लिए, और फिर उसकी नजर पड़ी एक बाल्टी पे, जिस पे एक रसी बंदी हुई थी उसने एक सेकंड भी वेस नहीं किया उस बाल्टी को उठा करके प्लियों में फैट गया और अपने दोस्तों को बोला के पकड़ ले इस उसके दोस्तों के पकड़ा और वह अपनी पूरी ताहर लगा अपनी पूरी जान लगा दी उसने, छोटेशाए बच्चे ने और अदस साल के बच्चे नो उस बाल्टी को पकड़ा हुआ था खीशतार खीशतार और तब तक नहीं रुका जब तक उसने अपने दोस्तों बचानी दिया जब तक वो बार ने दिया अब यहां तक तो ठीक था यहां तक तो एक आनी समझ आती है लेकिन हुआ क्या कि जैसे ही यह दो बच्चे जब दोनों एक हो गए जब भार आए और आकर करके गले मिल रहे रो रहे और खुश हो रहे एक तरफ उनको डर भी लग रहा था डर था कि अब गाउं जाएंगे तो बहुत बिटाई होगी जब उनको बताएंगे कि ऐसे हम कुए में गिर गए और यह सब चीज़े होई लेकिन मज़े की बात ऐसा कुछ भी नहीं हुआ वो जब गाउं गए और जा करके उन्होंने अपने घरवालों को बताया बाकी गाउं वालों को बताया तो किसी ने विश्वास ने किया पूरे गाउं वालों ने और वो अपनी जगे बिलकुल ठीक थे किए कि उस बच्चे में इतनी ताकत भी नहीं थी कि वो एक बाल्टी पानी से भरी हुई वो उठा सके तो इतने बड़े बच्चे को इतनी उपर खीचना तो बहुत दूर की बात है लेकिन एक आदमी था उस गाओं में उसने विश्वास कर लिया उनको सब रहीम चाचा कहते थे उस गाओं के सबसे समझदार बुजर्गों में से एक और सबको लगा कि यार ये कभी जूट नहीं बोलते हैं अगर ये कह रहे हैं तो जरूर कोई नो कोई बात होगी कोई नो कोई वज़े होगी जिस वज़े से ऐसा कह रहे हैं और फिस सारे गाउं वाले इखटे हो करके उनके पास में गए और जा करके बोले कि देखो जी हमें तो कुछ समझ आ नहीं रहा आप भी बता दो कि ऐसा कैसे हो सकता है तो उनको हसी आ गई वो बोले कि यार इसमें मैं क्या बता हूँ उसने कैसे किया बाल्टी को उठा गरके कुए में फैका उसके दोस्त ने बाल्टी को पकड़ा उसने रसी को खीचा और अपने दोस्त को बचा लिया तो आपको पता तो है उसने कैसे किया बच्चा बता तो रहा है इसमें मैं क्या बता हूँ तो सारे गावाले उनकी शकल देखे पिर कुछ देर बाद वो बोले कि सवाल ये नहीं है कि वो छोटा सा बच्चा ये कैसे कर भाया सवाल ये है कि वो ये क्यों कर भाया कि उसके अंदर इतनी ताकत कहां से आई और बोले इसका सिर्फ एक जवाब है सिर्फ एक कि जिस वक्त उस बच्चे ने ये किया उस टाइम पे उस जगे पर दूर दूर तक कोई नहीं था उस बच्चे को ये बताने वाला कि तू ये नहीं कर सकता कोई नहीं था कोई नहीं यहां तक कि वो खुद भी नहीं वो खुद भी नहीं कियात्त कि वी नहीं ये नहीं खुद एल्ड़्यार ज्रैटॉ झाल झाल